हेलो, आज हम इस वीडियो में data और information kya hota hai, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि data kya hai. ये data की डेफिनेशन है, किसी चीज़ के बारे में तथ्य और जानकारी को data कहा जाता है। इस जानकारी में संख्या, शब्द, तस्वीर, चिन्ह, राय आदि शामिल होता है। ये तथ्य अर्थहीन और सामान्य इंसान की समझ से परे होते हैं। data को विभिन्न स्रोतों से इकट्ठा किया जाता है। data को बाद में विभिन्न माध्यम से प्रोसेस करके नया data, अर्थपूर्ण data बनाया जाता है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, इसलिए कंप्यूटर द्वारा data प्रोसेस करने की प्रक्रिया को ईडीपी यानी इलेक्ट्रॉनिक data प्रोसेसिंग कहा जाता है। तो data में जो होता है वो हमें पूरा मीनिंग यहाँ पे नहीं मिलता है। फॉर एग्जांपल, तो यहाँ पे लिखा हुआ है one two five four six three, तो अभी हमें इसका पता नहीं है कि ये रो नंबर है या कोड है या सीरियल नंबर है, तो यहाँ पे हमें इसका पूरा मीनिंग पता नहीं है। वैसे ही हमने यहाँ पे ये लिखा हुआ है न्यू कॉलोनी, इसका भी हमें पूरा मीनिंग यहाँ पे पता नहीं है कि ये है क्या। इसके बाद ये आगे लिखा हुआ है एट वन टू, तो इसका भी हमें अभी ये पता नहीं है कि ये क्या है, रो नंबर है, सीरियल नंबर है, कोड है, क्या है ये। तो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये सारी यहाँ पे data की फॉर्म में है, इसका अभी हमें पूरा मीनिंग पता नहीं है, तो इसको बोला जाता है data. इसके बाद है information. तो information की डेफिनेशन है, सूचना को अंग्रेजी में information कहा जाता है। सूचना किसी चीज़ के बारे में अर्थपूर्ण जानकारी होती है जिसे सामान्य इंसान समझ सकता है। कंप्यूटर में जब किसी कार्य को करने के लिए निर्देश दिए जाते हैं तो इस data को प्रोसेस करके अर्थपूर्ण परिणाम दिया जाता है जिसे सूचना कहा जाता है। फॉर एग्जांपल, जैसे यहाँ पे हमने ये लिखा हुआ है Rahul Verma eight one two new colony Shimla, और इसके बाद यहाँ पे पिन नंबर लिखा हुआ है one two five four six three. यहाँ पे हमें ये पूरा मीनिंग दे रहा है कि ये जो है यहाँ पे ये हमने एड्रेस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हमें फुल मीनिंग मिल गया कि ये जो लिखा हुआ है ये एड्रेस है, तो इसको हम बोलेंगे कि ये information है। ऊपर जो सूचना का उदाहरण दिया गया है उसे हमने data में दिए गए उदाहरण को ही सही करके लिखा है।
ये किसी व्यक्ति का पता है। इस उदाहरण से स्पष्ट है कि data और सूचना में कितना अंतर होता है और दोनों समान होते हुए भी कितने अलग होते हैं। तो यहाँ पे जो data होता है उसमें हमें फुल मीनिंग का पता नहीं होता है और जो information होती है वहाँ पे हमें फुल मीनिंग का पता होता है। इसके बाद हम ये जानेंगे कि data और information में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में जानेंगे। तो difference between data and information, तो पहला डिफरेंस है data अर्थहीन और अनप्रोसेस्ड जानकारी होती है, लेकिन सूचना अर्थपूर्ण तथा प्रोसेस्ड जानकारी होती है। सेकंड है, data को एक आम इंसान समझ नहीं सकता है, मगर सूचना एक आम इंसान के समझने योग्य होती है। तीसरा डिफरेंस है, data कम उपयोगी होता है, मगर सूचना हमेशा उपयोगी होती है। चौथा डिफरेंस है, data आत्मनिर्भर होता है, मगर सूचना data पर निर्भर होती है। पांचवा डिफरेंस है, data को कोई निश्चित रूप नहीं होता है, वहीं सूचना एक विशेष रूप में पाई जाती है। तो ये data और information का डिफरेंस है। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि data और information क्या होती है और इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।